माता दी दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2024 में निर्जला एकादशी व्रत कब है। साल 2024 के निर्जला एकादशी व्रत की दिनांक व तिथि बताएंगे। एकादशी तिथि कब से शुरू होगी, कब समाप्त होगी, इसकी जानकारी देंगे। पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे, पूजा की विधि बताएंगे। साथ ही साथ हम एकादशी व्रत का पारण आपको किस दिन और किस समय करना होगा इसकी भी जानकारी देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। दोस्तों, निर्जला एकादशी का व्रत अन्य एकादशी व्रत की अपेक्षा कठिन माना जाता है। हिंदू धर्म में इस एकादशी का बेहद ही खास महत्व है। हिंदू पंचांग के अनुसार निर्जला एकादशी का व्रत हर साल ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को रखा जाता है। निर्जला का अर्थ होता है निराहार और निर्जल रहकर व्रत रखना। इसमें व्रती को अन्न तो क्या जल ग्रहण करना भी वर्जित है, यानी यह व्रत निर्जला और निराहार ही होता है। शास्त्रों में यह उल्लेख मिलता है कि इस व्रत में आचमन के समय जो जल लिया जाता है बस उसे ही लेने की अनुमति है। साल की अगर सभी एकादशी का व्रत नहीं कर सकते तो उन्हें सिर्फ निर्जला एकादशी का व्रत करने से साल की संपूर्ण एकादशी व्रत का फल प्राप्त होगा। दोस्तों, पद्म पुराण में निर्जला एकादशी व्रत के द्वारा मनोरथ सिद्ध होने की बात कही गई है। इस व्रत में पूरे दिन पूरी रात बिना पानी के रहना ही व्रत की खासियत है, और वो भी भीषण गर्मी में। आप भी निर्जला एकादशी का सिर्फ व्रत रखना चाहती हैं तो एक ही व्रत से आपको सभी एकादशी व्रत का फल मिलेगा। चलिए जानते हैं साल 2024 में निर्जला एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा। वैसे तो एकादशी तिथि की शुरुआत 17 जून 2024 को दोपहर एक बजकर सात मिनट पे हो जाएगा और एकादशी तिथि समाप्त 18 जून 2024 को दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट पे होगा। उदया तिथि के अनुसार निर्जला एकादशी का व्रत 18 जून को रखा जाएगा। निर्जला एकादशी व्रत के पारण की तो निर्जला एकादशी व्रत का पारण 19 जून को सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर दस मिनट तक कर लेना है आपको। निर्जला एकादशी व्रत करने वालों को भगवान विष्णु की पूरे समर्पण के साथ पूजा करनी चाहिए। भक्त अपने स्वामी को तुलसी के पत्ते, फूल, फल, मिठाई चढ़ाया जाता है। भगवान विष्णु की मूर्ति को सुंदर रूप से सजाया जाता है और शाम को ढोल और अगरबत्ती के साथ पूजा की जाती है। निर्जला एकादशी व्रत के पालनकर्ता को पूरी रात जागरण करना चाहिए, भजन कीर्तन करना चाहिए। इस दिन भगवान विष्णु को समर्पित विष्णु सहस्त्र नाम और अन्य वैदिक मंत्रों को पढ़ना शुभ माना जाता है। निर्जला एकादशी पर गरीबों और जरूरतमंद को कपड़े, भोजन, पानी और अन्य आवश्यक वस्तुओं का दान करना एक अच्छा कार्य है। इस दिन घड़ा दान भी किया जाता है, जिसे कुंभ दान कहा जाता है।
घड़ा का दान आप एकादशी तिथि या द्वादशी तिथि दोनों में से किसी एक दिन करना है आपको। इसके लिए एक मिट्टी का घड़ा लेना है, उसमें शुद्ध जल भर ले। अब उसके ऊपर एक ढक्कन लगा दे। ढक्कन के ऊपर थोड़ी सी शक्कर या गुड़ रखें और साथ ही अपनी क्षमता या सामर्थ्य के अनुसार दक्षिणा रखकर आप इस घड़े को किसी ब्राह्मण या किसी मंदिर में दान कर दें। ऐसा करने से आपको पुण्य फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये मैंने बताया निर्जला एकादशी व्रत की दिनांक व तिथि साल 2024 की। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।